इसमें प्रश्न दूसरा जो है ना, वो apathit padyansh के ऊपर है, ठीक है। इसमें भी फाइव मार्क्स हैं, पांच क्वेश्चन हमको सॉल्व करने होंगे। देखिए apathit padyansh में कई बार ऐसा हो सकता है कि जो पद्यांश यानी कविता दिया हुआ है वो आपको समझ में ना आए, तो आपको ज़्यादा इसमें दिमाग नहीं लगाना है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन नहीं आते कि उसमें से हर चीज़ को पूछा जाए। केवल जो उसका सारांश है, जो सार है ना, वो हमको समझ में आना चाहिए। तो इसमें भी सबसे पहले एक प्रश्न को हम लोग देखेंगे। देखिए इसका पहला प्रश्न है कि तुम नहीं आए ना आओ, छवि तुम्हारी ला रहे हैं, मधुर बादल और बादल और बादल छा रहे हैं, ठीक है। तो देखिए इसमें जो है ना कविता के भावार्थ को पूछा गया है। उसके लिए अच्छा यह है कि कविता को एक या दो बार हम पढ़ लें और समझने की कोशिश करें कि ये क्या बोल रहा है। देखिए इसमें क्या बोल रहा है, मधुर बादल और बादल और बादल आ रहे हैं और संदेशा तुम्हारा बह उठा है, ला रहे हैं। अब देखिए यहीं से हमको दिमाग लगाना है। इन पंक्तियों में बादल कुछ ला रहे हैं, तो बादल क्या लाते हैं? बादल जो है ना वो बारिश लाते हैं। तो सीधी सी बात है, इसमें बादल के द्वारा बारिश लाने की बात को बताया गया है। आगे पढ़ते हैं कि गरज में पुरुषार्थ उठता, बरस में करुणा उतरती, उठ रही हरितिमा क्षण क्षण नया श्रृंगार करती। तो देखिए इसमें भी उसी चीज़ को समझाया गया है कि जब वो बादल गरजते हैं तो ऐसा लगता है कि उसमें पुरुषार्थ जो है ना वो उठ रहा है, और जब बरसते हैं तो करुणा माने दया माने आंसू की तरह वो नीचे गिर रहे हैं, जिसके कारण क्या हो रहा है कि जो प्रकृति है, जो सूखी थी धरती, वो पानी के कारण हरी भरी हो गई है, जैसे उसने कोई श्रृंगार या मेकअप कर लिया है। बूंद बूंद मचल उठी हैं, कृषक बाल लुभा रहे हैं, नेह संदेशा तुम्हारा बह उठा है, ला रहे हैं। तो देखिए जो बूंद बूंद गिरता है ना, तो आप देखेंगे जब पानी गिरता है तो पानी जो है वो उछलने लगता है, जो कि कृषक को काफ़ी अच्छा लगता है, है ना। इसमें आगे बोला गया है कि ये जो संदेशा है वो बह उठा है और उसको लाया जा रहा है, मतलब बारिश होने वाला है। आगे देखिए कि तड़ित की तह में समाई मूर्ति दृग झपका उठी है, तार तार की धार तेरी बोल जी के गा उठी हैं। तो देखिए तड़ित मतलब होता है जो बिजली चमकता है। तो जब बिजली चमकता है तो उसके अंदर में जो बादल या पानी भरा हुआ है ना, वो अब गिरने वाला है, और धार जो है पानी की वो गिर रही है, जिसको देखकर जो मन है वो गा रहा है। मैंने इस प्रकार से आपको एकदम एग्जैक्ट तो नहीं, लेकिन मोटा मोटा समझने की कोशिश करना है, जैसे भी इसमें अपठित जो पद्यांश दिया है ना उसके अनुसार। आगे देखिए कि पंथियों से पक्षियों से नीड़ के रुख जा रहे हैं, मधुर बादल और बादल और बादल आ रहे हैं, ठीक है। झाड़ियों का झूमना, तस्र वल्लरी का लहलहाना, दर्वित मिलने के इशारे, सजल छुपने का बहाना, तुम नहीं आए ना आओ, छवि तुम्हारी ला रहे हैं, मधुर बादल और बादल और बादल छा रहे हैं, और संदेशा तुम्हारा बह उठा है ला रहे हैं, ठीक है। तो देखिए बहुत ज़्यादा इसमें डिटेल में घुसने की कोशिश नहीं करना है। अब देखिए क्वेश्चन को देखते हैं, उसके द्वारा मैं आपको बताऊंगा कि कुछ भी क्वेश्चन रहे कैसे इसके आंसर तक हम लोग पहुँचें। तो जैसे पहला क्वेश्चन है कि तुम नहीं आए ना आओ, छवि तुम्हारी ला रहे हैं, मधुर बादल और बादल और बादल छा रहे हैं। उपयुक्त पंक्तियों में खालिस्तान की छवि लाने की बात कही जा रही है। अब देखिए हम समझ चुके हैं इसमें जो है ना बारिश के बारे में बोला जा रहा है, माने पानी गिरने के बारे में या बरसात के बारे में या रेन के बारे में बोला जा रहा है। तो इसमें ऑप्शन ए आकाश बोलता है, तो आकाश तो नहीं होगा। ऑप्शन बी देखिए बारिश बोलता है, बिल्कुल यही सही है कि बादल जो है ना वो बारिश लाते हैं। और ऑप्शन सी देखिए बादल, बादल तो नहीं होगा इसमें। और डी है संसार, तो संसार भी नहीं होगा। तो इसका ऑप्शन बी जो है ना बारिश, ये बिल्कुल सही है। इसके बाद इसका दूसरा देखिए, इसमें कथन ये है कि गरजते हुए बादल किसानों के लिए बारिश का संदेश ला रहे हैं। बिल्कुल सही है कि जब बादल गरजते हैं तो किसान को इशारा मिल जाता है कि अब बरसात होने वाला है और किसान खुश होके अपने खेती-बाड़ी के काम में लग जाता है। बिल्कुल सही है। कारण आर देखिए, अत्यधिक बारिश कृषि उत्पादों के लिए अनुकूल परिवेश का निर्माण करती है। तो देखिए जो कथन आर है ना कि बहुत ज़्यादा बारिश जो है उससे खेती तो बहुत अच्छा होता है और खेती के अच्छा होने से जो खेती में पैदा होने वाले चीज़ हैं उनके लिए एक अच्छा माहौल भी बनता है। लेकिन ये जो कारण है ना इस कथन की सही व्याख्या नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इसके कारण हम लोग इसके ऑप्शंस को देखेंगे। ऑप्शन ए है कि कथन ए गलत और कारण आर सही है, ये बिल्कुल इनकरेक्ट है कि कथन ए सही है, ठीक है ना, और कारण आर जो है ना इसकी सही व्याख्या नहीं कर रहा है, तो इसका ऑप्शन ए जो है ना इनकरेक्ट होगा। बी देखिए कथन ए और कारण आर दोनों गलत हैं, ए भी गलत है, जैसे मैं बता चुका हूँ कि कथन ए बिल्कुल सही है। सी देखिए कथन ए सही है और कारण आर उसकी सही व्याख्या है, ये भी गलत है क्योंकि जो कारण आर है ना वो सही व्याख्या नहीं है। और इसमें डी देखिए कि कथन ए सही है और कारण आर उसकी गलत व्याख्या है, तो इसका ऑप्शन डी जो है ना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको काफ़ी एकाग्र होकर सोचना है। इसके बाद देखिए थर्ड नंबर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
तड़ित की तह में समाई मूर्ति दृग झपका उठी है, तार तार की धार तेरी बोल जी के गा उठी हैं। उपयुक्त पंक्तियों में मेघ किसकी ओट में अपनी आंखें झपका रही है? तो देखिए इसमें जो पहला लाइन है ना, जो मैं आपको बता चुका हूँ कि तड़ित की तह में, माने तड़ित माने बिजली, और यहाँ पे तह का मतलब है ओट, माने उसके नीचे में, जैसे रजाई के नीचे में हम लोग छुपते हैं ना वैसी, तो बिजली के नीचे में जो मेघ है, बादल है ना, वो अपनी आंखों को झपका रहा है। तो इसका ऑप्शन ए बोलता है झूमती हुई झाड़ियों की, बिल्कुल गलत होगा। बी देखिए बिजली की परतों की, बिल्कुल यही सही है कि बिजली की परतों के अंदर में जब बिजली चमकता है ना, तो यहाँ पे कवि कल्पना कर रहे हैं कि जो बादल हैं वो अपनी आंखों को झपका रहे हैं, ठीक है। उसके बाद सी बोलता है नीले आसमान की, तो ये भी नहीं होगा। और डी है पानी की बूंदों की, तो ये भी नहीं होगा। इसके बाद इसमें चौथा नंबर देखिए, उपयुक्त कविता का मुख्य विषय खाली स्थान का मोहक वर्णन करना है। तो हम अच्छे समझ चुके हैं। ऑप्शन ए बोलता है कि आसमान की काली घटाओं का, बिल्कुल नहीं होगा। बी है बादल और बिजली के मिलन, ये भी नहीं है कि यहाँ पे कवि जो है ना बादल और बिजली के मिलन के ऊपर इस कविता को लिखे हैं, ऐसा नहीं है। सी है हरे भरे पेड़ पौधों की सुंदरता, ये भी नहीं है। लेकिन डी देखिए बादलों के आगमन से प्रकृति के उत्साह, कि बादल जैसे आते हैं तो प्रकृति में जो उत्साह होता है उसी का यहाँ पे कवि ने मोहक वर्णन किया है। तो इसका ऑप्शन डी हो जाएगा कि बादलों के आगमन से प्रकृति के उत्साह। इसके बाद इसमें पांचवा नंबर क्वेश्चन है कि गरज में पुरुषार्थ उठता, बरस में करुणा उतरती, उठ रही हरितिमा क्षण क्षण नया श्रृंगार करती। ठीक है, इसमें प्रश्न देखिए कि रेखांकित शब्दों के आधार पर उपयुक्त पंक्तियों में खालिस्तान अलंकार है। तो यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो ये जो पुरुषार्थ है वो एक मानवीय गुण है कि कोई आदमी कोई महान काम करना चाहता है, पुरुषार्थ करना चाहता है, ऐसा बोलते हैं। करुणा या दया ये भी मानवीय गुण है। और जो श्रृंगार है, सजना संवारना, श्रृंगार करना, मेकअप करना, ये भी एक मानवीय गुण है। तो यहाँ पे देखिए जो प्रकृति है उसकी तुलना मानवीय गुणों के साथ में किया गया है, इसीलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो अलंकार है ना वो मानवीयकरण अलंकार होगा। तो इसका ऑप्शन डी देखिए मानवीकरण है, यही इसका करेक्ट आंसर होगा।